नमस्कार मित्रों, मैं रोशन तिवारी अपने YouTube channel that's easy to learn पे आप सबों का स्वागत करता हूँ। आप सबों से आग्रह होगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके इसके लिंक को अधिक से अधिक शेयर करें। आज हम कक्षा 10 का अभ्यास 2 का अम्ल क्षार एवं लवण का जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो है वो पहले क्लियर कर लेंगे। और हम आपको बता दें कि यदि आप इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को देखकर इसको नोट कर लेते हैं तो इससे बाहर प्रश्न नहीं आने वाला है, इसलिए कोशिश कीजिएगा इसको अधिक से अधिक देखकर इसका नोट्स तैयार कर इसको याद करने का। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अम्ल, अम्ल का यहाँ पर दिया गया है गुण, ये स्वाद में खट्टे होते हैं, ये नीले लिटमस पत्र को लाल में बदल देते हैं। इसका जलीय विलयन में H plus ion देते हैं। एसिड शब्द लैटिन भाषा में लिया गया है जिसका अर्थ है खट्टा। ये एसिड शब्द जो है अम्ल को एसिड कहते हैं अंग्रेजी में, ये लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है क्या, खट्टा। प्रबल अम्ल है H C L, H two S O four और एच एन ओ थ्री, और दुर्बल अम्ल है C H three C double O H, lactic अम्ल और ऑक्जेलिक अम्ल, ये सब दुर्बल अम्ल। सांद्र अम्ल में आ जाएगा जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है जबकि जल अल्प मात्रा में, और तनु अम्ल हो जाएगा जिसमें अम्ल अल्प मात्रा में होगा जबकि जल अधिक मात्रा में। उसके बाद है क्षारक। ये स्वाद में क्षारक या क्षार ये स्वाद में कड़वे होते हैं, ये लाल लिटमस को नील नीले में बदल देते हैं। ये जलीय विलयन में H O H minus ion देते हैं। प्रबल क्षारक हो जाएगा N H O N A O H और K O H C A O H two, दुर्बल हो जाएगा N H four O H। क्षार जल में घुलनशील क्षारक क्षारक को क्षार कहते हैं, जो जल में घुलता है उसको क्या कहेंगे, क्षार कहेंगे। लवण, लवण अम्ल व क्षारक की परस्पर अभिक्रिया से लवण बनता है, इसको ध्यान में रखिएगा। क्षारक अलग हो गया, क्षार जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं। लवण अम्ल व क्षारक की परस्पर अभिक्रिया से प्राप्त होता है, ठीक है। उदाहरण के लिए दिया हुआ है N A C L, K C L, इसका सूचक होता है। सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्ल एवं क्षार की उपस्थिति को दर्शाता है। इसका रंग या गंध क्षारक माध्यम में बदल जाता है।
आगे देखिए, सूचक के प्रकार, प्राकृतिक सूचक, कृत्रिम सूचक या संश्लेषित सूचक और गंधीय सूचक। प्राकृतिक सूचक ये पौधे में पाए जाते हैं, लिटमस, लाल पत्ता गोभी, हाइड हाइड्रेजिया पौधे के फूल, हल्दी। कृत्रिम सूचक में ये रासायनिक पदार्थ हैं, मेथिल ऑरेंज, फिनोफ्थेलिन। और गंधीय सूचक में हो जाएगा, इन पदार्थ की गंध अम्लीय या क्षारक माध्यम में बदलती है, जैसे प्याज और लौंग, ये गंधीय सूचक के अंतर्गत आ जाते हैं। सूचक हो गया, यहाँ पर दिया गया है सूचक के बारे में। और रंग गंध में परिवर्तन अम्ल के साथ अभिक्रिया के बाद क्या होता है और क्षार के साथ अभिक्रिया के बाद क्या होता है। तो देखिए, लिटमस का जब अम्ल के साथ कीजिएगा तो यह लाल हो जाएगा और क्षार के साथ कीजिएगा तो नीला हो जाएगा। पत्ता गोभी का अम्ल के साथ लाल और क्षार के साथ जब आप अभिक्रिया कराइएगा तो ये हरा हो जाएगा। हल्दी का अम्ल के साथ कराइएगा तो हल्दी में कोई बदलाव नहीं आएगा, लेकिन क्षार के साथ कराइएगा तो ये क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। ये प्रयोग आप घर पर कर सकते हैं। अम्ल और क्षार खट्टा स्वाद होता है, उससे अभिक्रिया कीजिएगा तो आप देख सकते हैं कि उसके रंग में परिवर्तन हो जाता है। हाइड्रेजिया के फूल का रस को जब अम्ल के साथ कराइएगा तो नीला हो जाएगा, क्षार के साथ कराइएगा तो गुलाबी हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार फिनोफ्थेलिन अम्ल के साथ रंगीन और क्षार के साथ गुलाबी। मैथिलीन, मैथिल ऑरेंज, ये अम्ल के साथ इसका अभिक्रिया कराइएगा तो ये लाल हो जाएगा और क्षार के साथ कराइएगा तो पीला हो जाएगा। प्याज का रस तीक्ष्ण गंध, ये इसका सूचक गंध है। ये प्याज का जब आप कीजिएगा तो इसके गंध में परिवर्तन आएगा और कोई गंध नहीं आएगा क्षार के साथ कराइएगा तो। वेनालिया समान गंध रहती है, कोई गंध नहीं होती क्षार के साथ और अम्ल के साथ समान गंध। लौंग का तेल का जब आप अम्ल के साथ कीजिएगा तो समान गंध होगा और क्षार के साथ इसमें कोई गंध नहीं होगा। अम्ल एवं क्षार के रासायनिक गुण। धातु की अभिक्रिया अम्ल के साथ कराने पर क्या होता है और क्षार के साथ कराने पर क्या होता है। अम्ल का जब धातु के साथ अभिक्रिया कराइएगा तो लवण और हाइड्रोजन गैस बनेगा, और धातु के साथ कराइएगा क्षार का तो लवण और हाइड्रोजन दोनों में बनेगा। ठीक है, देखिए पॉप टेस्ट, हाइड्रोजन गैस से निहित परखनली के पास एक जलती हुई मोमबत्ती लाई जाती है। पॉप टेस्ट की ध्वनि उत्पन्न होती है। इस टेस्ट, टेस्ट को हाइड्रोजन की उपस्थिति के लिए दर्शा के लिए प्रयोग करते हैं। एक प्रयोग है, इस प्रयोग में हम जब आपका अभ्यास करवाएंगे या अभ्यास के बीच में एक प्रश्न है इससे रिलेटेड, वो हम लोग हम आपको क्लियर कर देंगे।
आगे है धातु कार्बोनेट तथा धातु बाइकार्बोनेट की अभिक्रिया। अम्ल के साथ जब इसकी अभिक्रिया कराया जाएगा और क्षार के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा तो कोई अभिक्रिया नहीं होता है। धातु कार्बोनेट तथा धातु बाइकार्बोनेट की अभिक्रिया क्षार के साथ नहीं होती है, अम्ल के साथ होती है। अम्ल के साथ धातु कार्बोनेट की अभिक्रिया करवाइएगा तो लवण और कार्बन डाइऑक्साइड जल और जल बनेगा। चूने के पानी का टेस्ट, उत्पादित कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी से प्रवाहित करने पर दूधिया हो जाता है। जब चूने के पानी पर टेस्ट कीजिएगा तो उसका रंग क्या हो जाएगा? दूधिया हो जाएगा। सफ़ेद अवक्षेप बनेगा। जैसे सी सी ए ओ एच को जब आप कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करवाइएगा तो सी ए सी ओ थ्री बनेगा और एच टू ओ मुक्त हो जाएगा। अधिक मात्रा में सी ओ टू प्रवाहित करने पर, जब इसमें अधिक मात्रा में सी ओ टू प्रवाहित किया सी ए सी ओ थ्री को एच टू ओ और सी ओ थ्री की जगह तो जल में घुलनशील हो जाएगा। अम्ल क्षार की परस्पर अभिक्रिया, अम्ल और क्षार की अभिक्रिया करने पर क्या होगा? देखिए, अम्ल और क्षार की जब अभिक्रिया कीजिएगा तो क्या बनेगा, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। अम्ल और क्षार की अभिक्रिया कराने पर लवण और जल प्राप्त होता है, ठीक है, याद रखिएगा। उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है? जब अम्ल द्वारा क्षारक का प्रक्षेपित प्रभाव तथा क्षारक द्वारा अम्ल का प्रभाव समाप्त हो जाता है तो परिणाम स्वरूप लवण और जल प्राप्त होता है, तो उदासीनी अभिक्रिया कहते हैं। उदासीनी अभिक्रिया क्या है? जब अम्ल और क्षार के साथ अभिक्रिया कराया जाता है तो अम्ल और क्षार का गुण जो होता है, प्रभाव जो होता है वो समाप्त होता है, लवण तथा जल बनता है। इसे ही क्या कहेंगे? उदासीनीकरण अभिक्रिया कहेंगे, याद रखिएगा। प्रबल अम्ल दुर्बल क्षारक से अभिक्रिया कराइएगा तो अम्लीय तथा जल बनेगा। अम्लीय लवण, वो जो लवण बनेगा उसकी लवण की प्रकृति क्या होगी? तो प्रबल, देखिए अम्ल प्रबल है तो अम्लीय, प्रबल अम्लीय लवण हो जाएगा, जो प्रबल है उसका गुण आ जाएगा और जल आ जाएगा, ठीक है। जैसे दुर्बल अम्ल प्रबल क्षार की जगह तो क्षारीय लवण प्लस जल हो जाएगा, प्रबल अम्ल प्रबल क्षारीय की जगह तो उदासीन लवण हो जाएगा, यानी कि प्रबल, दोनों प्रबल है तो उदासीन हो जाएगा, दोनों दुर्बल है तो भी उदासीन हो जाएगा और जल हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे है अम्लों के साथ धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया। धात्विक ऑक्साइड का अम्ल के साथ जब अभिक्रिया कराया जाएगा तो लवण और जल बनेगा। कॉपर क्लोराइड के बनने के बनने से विलयन का रंग क्या हो जाता है? नीला हो जाता है। धात्विक ऑक्साइड की प्रवृत्ति क्षारीय होती है क्योंकि ये अम्ल के साथ क्रिया करके लवण और जल बना देते हैं। उदाहरण के लिए C O U M M G O, ठीक है।
आगे देखिएगा, अधात्विक ऑक्साइड की क्षारों के साथ अभिक्रिया। अधात्विक ऑक्साइड का जब क्षार से अभिक्रिया कीजिएगा तो लवण और जल बनेगा। अधात्विक ऑक्साइड की प्रवृत्ति में अम्लीय होती है। अधात्विक ऑक्साइड जो होती है वो अम्लीय होती है और विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तथा उस विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। जलीय विलयन में अम्ल और क्षारक, जल की उपस्थिति में अम्ल H प्लस आयन उत्पन्न करते उत्पन्न करते हैं, ठीक है। H plus ion H N O H three O three hydrogen ion के रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। जल की क्षार क्षारक में उपस्थित आयन ओ एच माइनस होता है और उसके बाद सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते। जल में घुलनशील क्षारक को क्षारक क्षार कहते हैं। क्षार किसे कहते हैं? जो जल में घुल जाता है उसको क्षार कहते हैं। सभी क्षार क्षारक होते हैं परंतु सभी क्षारक क्षार नहीं होते, ठीक है। जल के साथ अम्ल या क्षारक को मिलाते समय सावधानी बरतनी चाहिए। हमेशा अम्ल या क्षारक को ही जल में मिलाना चाहिए और लगातार इसे हिलाते रहना चाहिए क्योंकि यह अत्यंत ऊष्माक्षेपी होते हैं। देखिए, धीरे धीरे हमेशा इसको मिलाना चाहिए और हिलाते रहना चाहिए, ठीक है। जब आप इसमें जल में जो है अम्ल में कभी भी जल नहीं डालना चाहिए, जल में अम्ल धीरे धीरे डालना चाहिए और इसको हिलाते रहना चाहिए क्योंकि ये ऊष्माक्षेपी होता है, इसमें अधिक मात्रा में ऊष्मा मुक्त होता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखिए, सांद्र अम्ल में जल मिलाने मिलाने पर उत्पन्न हुई ऊष्मा के कारण मिश्र आस्फित आस्फलित होकर बाहर आ सकता है, ताप तथा आप जल सकते हैं तथा अत्यधिक स्थानीय ताप के कारण कांच का पात्र भी टूट सकता है, ठीक है। सांद्र अम्ल, इसीलिए इसको मिलाते समय इस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए। जल को अम्ल में डालते समय डालने से मिश्रण आस्फलित होकर बाहर आ जाता है। मिश्रण जो है आस्फलित होकर बाहर आ जाएगा, स्थानीय ताप के कारण कांच का पात्र टूट जाएगा। इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अम्लों व क्षारकों में समानताएं क्या है? देखिए दोनों में क्या समानताएं हैं।
सभी अम्ल H प्लस आयन उत्पन्न करते हैं, क्षारक OH माइनस आयन उत्पन्न करते हैं। जब कोई अम्ल या क्षारक जल में मिलाया जाता है तो ये तनुकृत हो जाता है। जल में मिलाने पर आयन की सांद्रता O H H three O plus या ओ एच माइनस के प्रति इकाई आयतन में कमी हो जाती है। क्षार तथा अम्ल की प्रबलता। किसी क्षार या अम्ल की प्रबलता उसके उत्पन्न H plus या OH माइनस आयन की संख्याओं पर निर्भर करती है। किसी अम्ल की क्षारक की प्रबलता हम एक सार्वभौमिक सूचक द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। सार्वभौमिक सूचक अनेक सूचकों का मिश्रण होता है। यह सूचक किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की विभिन्न सांद्रता को विभिन्न रंगों में दर्शाता है। इसके द्वारा हम इसका पता कर सकते हैं अम्ल की प्रबलता क्या है, क्षार या अम्ल की प्रबलता। जैसे देखिए पीएच स्केल, किसी विलयन में H प्लस आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए हम के लिए विकसित किया गया स्केल को पीएच स्केल कहा जाता है। पीएच में P है पुसांस, जो एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ होता है शक्ति। अगर पीएच सात है तो उदासीन होगा, सात से कम होगा तो अम्लीय, सात से अधिक होगा तो क्षारीय। याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट। यह स्केल जीरो से चौदह तक माना जाता है। चौदह तक पीएच ज्ञात करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। पीएच स्केल में जीरो से चौदह तक होता है। यदि सात से कम है, सात है तो उदासीन, सात से अधिक है तो क्षारीय, सात से कम है, सात से अध हाँ सात से कम है तो अम्लीय हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर दुर्बल, इधर नीचे की तरफ, इधर बाईं ओर दुर्बल है, दाहिनी ओर प्रबल अम्ल है। तो C H three C double O H या H two C O three ये दुर्बल अम्ल है, और H C L, H two S O four, H N O three ये प्रबल अम्ल है। दुर्बल क्षार में आ जाएगा N H O, N H four O H और प्रबल क्षार में हो जाएगा N A O H, K O H, C A O H two. यहाँ पर चित्र के द्वारा भी आपको दिखाया गया है। सात से कम होगा तो अम्लीय प्रवृत्ति बढ़ेगी और सात से अधिक होगा तो इसका जो है क्षारीय प्रवृत्ति, बढ़ती हुई क्षारीय प्रवृत्ति, यानी कि सात से अधिक पीएच स्केल में यदि मान सात से अधिक है तो क्षारीय हो जाएगा, सात से कम है तो अम्लीय हो जाएगा, यदि सात है तो उदासीन हो जाएगा। दैनिक जीवन में पीएच का महत्व, पौधे एवं पशु पीएच के प्रति संवेदनहीन होते हैं। हमारे शरीर सात से सात से सात दशमलव आठ पीएच पारस के बीच कार्य करता है, यानी कि हमारे शरीर का पीएच मान जो है सात और सात सात दशमलव आठ के बीच होता है। वर्षा जल का मान पीएच मान जो है पाँच दशमलव छः से कम होता है तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है। अम्लीय वर्षा का पीएच मान क्या होता है उसको ध्यान में रखना है। मिट्टी का पीएच मान, अच्छी उपज के लिए पौधे को एक विशिष्ट पीएच पारस की आवश्यकता होती है। यदि किसी मिट्टी की किसी स्थान की मिट्टी का पीएच मान कम या अधिक हो तो किसानों को उसमें आवश्यकता अनुसार अम्लीय या क्षारीय पदार्थ मिलाते हैं। हमारे पाचन तंत्र का पीएच मान, हमारे उदर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उत्पन्न करता है जो भोजन पाचन में सहायता होता है। अपच की स्थिति में उदर अधिक मात्रा में अम्ल उत्पन्न करता है, जिसके कारण उदर में दर्द व जलन का अनुभव होता है। इस दर्द से मुक्त होने के लिए एंटा, एंट, एंटेसिड जैसे क्षारकों का उपयोग किया जाता है जो अम्ल की अधिक मात्रा को उदासीन कर देता है, जैसे कि मिल्क ऑफ मैग्नेशिया एंटासिड है जो कि अम्ल की मात्रा को कम कर देता है। पीएच के कारण दंत क्षय भी होता है। मुंह में पीएच मान, मुंह के पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर दांत में क्षय प्रारंभ हो जाता है। दांतों का इनेमिल कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है जो शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। यह जल, यह जल में नहीं घुलती, लेकिन मुंह का पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर संक्षारित हो जाता है। क्षार, क्षारकीय दंत मंजन का उपयोग करने से अम्ल का अधिक मात्रा को उदासीन किया जा सकता है। आगे देखिएगा, पौधे एवं पशुओं द्वारा उत्पन्न रसायनों से आत्मरक्षा। मधुमक्खी का डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द एवं जलन का अनुभव होता है। डंक मारे गए अंग में बेकिंग सोडा के उपयोग से आराम मिलता है। नेटल के डंक, नेटल मतलब वो जो हम लोग इसको बोलते हैं जो कि हमारे शरीर में काफ़ी करता है, क्या तो नाम है उसका।
उर्कुस, उर्कुसी जिसका नाम है नेटल, हम लोग गांव के भाषा में उर्कुसी बोलते हैं। तो ये जो है नेटल के डंक वाले बाल मैनेसोइक अम्ल छोड़ जाते हैं, जिसके कारण जलन वाले दर्द का अनुभव होता है और इलाज डंक वाले स्थान पर डॉक पौधे की पत्ती से रगड़ कर होता है। यानी कि ये जो है उर्कुसी जब आपको लगेगा तो जहाँ उर्कुसी का पौधा है उसी के आसपास डॉक नाम का एक पौधा होता है, जिससे कि रगड़ कर हम लोग उसके इसका इलाज कर सकते हैं। ये तो लवणों में पीएच का देख सकते हैं, तो क्षारीय होगा तो ये तो आप जान रहे होंगे प्रबल अम्ल, प्रबल क्षारक उदासीन लवण हो जाएगा, इसका पीएच मान सात हो जाएगा। उदासीन का सात अम्लीय का सात से कम और क्षारीय का सात से अधिक हो जाएगा। ठीक है, साधारण नमक से रसायन, सोडियम हाइड्रोक्साइड, विरंजक चूर्ण, बेकिंग सोडा, ये सब का सूत्र है, इसको ध्यान में रखिएगा। विरंजक चूर्ण, चूर्ण का सूत्र होता है C A O C L three, baking soda का N A H C O three, धोने का सोडा का N A two C O three into ten H two O, plaster of Paris का C A C O three, C A C O four into C A C O four half है और two H O. Sodium hydroxide, साधारण नमक की ये सब रसायन है। सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजन होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करता है। इस प्रक्रिया को क्लोर क्षार प्रक्रिया कहते हैं। ठीक है, इसमें एनोड पर सी एल टू और कैथोड पर जो है एच टू मुक्त होगा। कैथोड के पास एन ए ओ एच विलयन बनता है। उपयोग में ईंधन, इसका उपयोग जो होता है ईंधन मार्गिंग, जल की स्वच्छता और इस्पात की सफाई, औषधियाँ, धातुओं से ग्रीस हटाने के लिए, साबुन, कागज़ बनाने के लिए, विरंजक चूर्ण, घरेलू वस्त्र। ठीक है, आगे देखिए विरंजक चूर्ण, सूक्ष्म बुझे हुए चूने पर क्लोरीन की क्रिया से विरंजक चूर्ण का निर्माण किया जाता है। सूक्ष्म बुझे हुए चूने पर जब आप क्लोरीन के साथ अभिक्रिया कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, बुझे हुए चूने का और जल मुक्त हो जाएगा। इसका उपयोग जो है विरंजक चूर्ण का वस्त्र उद्योग में सूती व लीलेन के विरंजक के लिए, कागज की फैक्ट्री में लकड़ी के मज्जा विरंजक के लिए, रासायनिक उद्योग में एक उपापचय के रूप में पीने वाले जल को जीवाणु से मुक्त करने के लिए रोगाणुनाशक के रूप में विरंजक चूर्ण का उपयोग किया जाता है। विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है सी ए ओ एच टू, याद रखिएगा। बेकिंग सोडा, यह शुद्ध, यह एक दुर्बल।
असंक्षारक क्षारक है। खाना पकाते समय गर्म करने पर इनमें निम्न प्रकार की क्रियाएँ होती है। बेकिंग सोडा है, इसका उपयोग जो है बेकिंग सोडा का बेकिंग पाउडर बनाने में। इस अभिक्रिया से उत्पन्न सी ओ टू के कारण पाव रोटी या केक में खमीर उठ जाता है और इससे क्या होता है, यह मुलायम और स्पंजी हो जाता है। यह एंटासिड का एक संघटक है। इसका उपयोग सोडा अम्ल अग्निशामक में किया जाता है। धोने का सोडा, सोडियम कार्बोनेट, धोने का सोडा का रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट है, के पुनः क्रिस्टलीकरण से धोने का सोडा प्राप्त होता है। यह एक क्षारीय लवण है। इसका उपयोग कांच, साबुन एवं कागज उद्योग में होता है। इसका उपयोग बोरेक्स के उत्पादन में होता है। इसका उपयोग घरों की सफाई के लिए किया जाता है। जल का अस्थायी कठोरता को हटाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। किसका? धोने का सोडा का। प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिप्सम को जब तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने पर यह जल के अणु को त्याग कर कैल्शियम सल्फेट हेमी हाइड्रेट अर्ध हाइड्रेट बनाता है। यह सफ़ेद चूर्ण है जो जल मिलाने पर यह पुनः जिप्सम बनकर ठोस प्रदान करता है। इसका उपयोग जो है जिप्सम का C A C A S O four into two H two O सूत्र होता है, इसको याद रखिएगा। इसका उपयोग जो होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग डॉक्टर टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए किया करते हैं। आप लोग प्लास्टर जो करते हैं सफ़ेद रंग का देखे होंगे तो वो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। इसका उपयोग खिलौने बनाने, सजावट का सामान बनाने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग सतह की चिकनाई के लिए भी किया जाता है। ठीक है। क्रिस्टल का जल, क्रिस्टलन का जल, लवण के एक सूत्र इकाई में जल की निश्चित अणुओं की संख्या को क्रिस्टलन का जल कहते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। कक्षा 10 का ये अभ्यास 2 का इम्पोर्टेंट पॉइंट इतना ही है। आप इस सबको नोट कर लीजिएगा, याद करने का कोशिश कीजिएगा और प्रश्न उत्तर का हम एक नया वीडियो बना के अपलोड कर देंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।